नमस्कार मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ 20 बूरी आदते या 20 ऐसी कुण सी बाते हैं कि जो आपके हस्बंड की सेक्ष्वल इच्छा, सेक्स की इच्छा कम करती है मैं मनुविकार सेक्ष्रोग संभू हूंता था जैसन मुक्चत नहीं हो माहराश में विछली 40 साल से अकुला में प्रैक्टिस कर रहा हूं तो आज हम बात करेंगे कि ऐसी कुण सी 20 बूरी आदते हैं आपके हस्बंड की कि जिसके वज़े से वो आपके साथ में सेक्ष्वल परफॉर्मस नहीं कर पाते हैं नमबर एक वह बहुत ज़्यादा आपके आज बहुत ज़्यादा पूर्गेट पूरे करने हैं नीन भी बराबर नहीं है और उसके वज़ेसे वह कर नहीं पाता तो प्रस्टेस कम और नीन ज़्यादा नमबर एक, नमबर दो, आपका husband हो सकता है कि zinc कम खाता हूँ, zinc, zinc बहुत जरूरी है performance के लिए, zinc की टैपनेट्स मिलती है, capsule मिलती है, गोलियां मिलती है, injection में zinc आता है, और यदि आपको zinc खाने में, naturally food में लेना है, तो oysters, beef, spinach, nuts, इसमें zinc आता है और zinc का correlation, directly testosterone से लगाया हुआ ह नमबर तीन, हो सकता है कि वो आपके साथ में emotionally जूड़ा नहीं है, ऐसा नहीं है, हो सकता है कि वो आपका husband आपके साथ में emotionally close नहीं है, emotionally intimate नहीं है, वो आपके साथ में खुली बात नहीं करता है, और फिर इसके वज़े से, आपके साथ में वो, मतलब close नहीं आता है, और फिर उससे, उसका sex drive कम हो जाता है, नंबर चार, he is homebody, homebody का मतलब यह होता है, कि वो घर के घर में रहता है, बहार निकलता नहीं जादा, क्या होता है कि आप यदि धूप नहीं लेते हो, sunlight नहीं लेते हो, तो vitamin D कम हो जाता है, और vitamin D यदि कम हो गया, तो testosterone level कम हो जाती है, लिबिडो, sex करने की इच्छा कम हो जाती है, और 2011 की एक study है, जिसमें clearly बता जाया है, कि vitamin D यदि आप कम लेते हैं, तो testosterone level कम हो जाती है, vitamin D यदि जाना आता है, तो definitely आपकी testosterone की level बढ़ जाएंगी, और उससे sex drive बढ़ सकता है, नमबर पांच, वो बहुत जादा जिम कर रहा है, मतलब कुछ लोग ऐसे रहते हैं, मतलब fettist रहते हैं जिम के बारे में, और बहुत जादा strenuous workouts करेंगे, बहुत समय तक करेंगे, घंटों करेंगे, जिससे होता क्या है, कि libido कम हो जाते हैं, ठकान आ जाती है बाड़ी को, तो हरदम यह ऐसा है कि moderate exercise आप करते हैं, मतलब 40 minute की exercise करते हैं, तो sex की इच्छा बढ़ जाती है, अगर बहुत जादा strenuous exercise करते हैं, तो इच्छा कम हो जाती है, तो चेक करो कि आपका husband जो है वो शायद जिम में बहुत जादा समय बिता रहा है और बहुत जादा strenuous exercise कर रहा है, नमबर 6, वो late सोता है, बहुत जादा, मतलब late काम करता है, late सोता है, क्या होता है कि sleep अच्छी नहीं है, नीन अच्छी नहीं है, और नीन बहरी नहीं है, नीन में बहुत जादे खर्राटे मार रहा है, और नीन में apnea हो रहा है, मतलब sleep apnea बोलते है, कि बीच में इस सास रु बोलनो डालु स्लिप नहीं हो रहा है। तो आपको चेक करना है कि ओमेगा 3 fatty acids की मात्रा उसके बोड़ी में कम होते जा रही है फिर नमबर 9 आपका husband हो सकता है कि फोन के तरफ देखना बन नहीं करता है इसका मतलब यह है कि बहुत जादा फोन में busy रहता है बहुत जादा social media, tv फिर google searches तो इतने जादा करने के बाद में होता क्या है कि naturally आपके साथ में बहुत जादा distance हो जाता है और वो distance फिर naturally sex drive कम करने में हो जाता है कारने पूस होता है नमबर 10 आज भी वो अपने ex-girlfriend के बारे में सोच रहा है हो सकता है कि वो emotionally पहले कहीं कि इसके साथ में involved था और उसके बारे में सोच रहा है या आज भी उसके कोई extra marital relationship है और इसलिए वो आज भी problem कर रहा है हो सकता है कि ब्रेक अप हुआ है पहले girlfriend के साथ में मगर वो ब्रेक अभी हिल नहीं हुआ है अभी वो जखम जो है वो पचिवी है उगिली है नमबर 11 यह अपका अपन हो सकता है कि बहुँ जादा stress मैनेज नहीं करा है मैं बहुँ जादा stress हा रहा है और ही केनाट मैनेज इस्ट्रेस तनाव लेता है छुट छुटी बात के उपर घुसा करना छुट छुटी बात के उपर तनाव में आना बहुत ज्यादा expectation रखना बहुत ज्यादा चिरचिर करना उसके वज़े से और फिर sex drive में कम हो जाना नमबर 12 बहुत ज्यादा junk food आपका husband खाता होंगा जंग food जो है वो जंग food में होता है थैलेट्स पी एच पी एच ए एलेट्स थैलेट्स रहते हो ज्यादा और थैलेट्स जो है वो sex hormones कम करने में लिविडो कम करने में कानेपूस होते हैं तो वो आपको चेक करना पड़ेंगा कि क्या आपका husband बहुत ज्यादा junk food खाता है वो रिडिस करना पड़ेंगा नमबर 13 हो सकता है कि आपका husband sex मतलब एक routine धर्मकान कैसा होता है न कोई पूजा पाड़ करने चलो एक बार निपट डालेंगे मतलब इस तरह काई चलो करना है करके कर दालेंगे ऐसा करके मतलब boredom उसको हुआ है और करना है करके कर रहा है और वो बेडरूम में बहुत जाता बोर हो रहा है या उसको sex में novelty नहीं लेके आती है तो फिर ऐसा इसमें रहा तो definitely problem आ जाएगा आपको क्या करना होगा कि sex में novelty लाओ, breaks लो, भाहर के ले जाओ, vacation में जाओ, bedroom चेंज करो, positions चेंज करो, इसे दिया आप definitely करते हैं तो फायदा हो जाएगा नंबर 14 हो सकता है कि उसको mental health का problem है, anxiety है, बहुत जादा depression है और फिर anxiety, depression जो है और anxious है पहुत जादा तो वो क्या करते है कि उसमें dopamine levels जो है, वो कम हो जाती है, steroids बढ़ जाती है, adrenaline बढ़ जाती है और उससे फिर sex drive कम हो जाती है तो mental health जो है, वो seriously लिनी जाए है, mental fitness होना बहुत ज़रूरी है नंबर 15 हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा smoking करता है या तंबाकु खाता है, तंबाकु में या cigarette में nicotine ज़्यादा होता है और nicotine कानिबूस होता है, जो blood vessels रहती है उसके अंदर अस्तर रहता है, तो वो ठीक कर देता है, तो blood flow अंदर नहीं होता है, अंदर जाता ही नहीं पेनिस में, तो वो एक कानिबूस होता है कि निकोटिन खाना बंद करना होगा, यह 15 होगा नंबर 16, क्या होता है कि around 4 में से एक वेक्टी को 35-40 की उमर में 4 में से एक वेक्टी को कभी ना कभी एक्रेक्शन का प्रॉब्लम आता है, कोई भी कारण से, अब यह प्रॉब्लम सीरित लेना जरूरी है, होता गया कि लोग सीरित लेते नहीं है, रिलाज नहीं करते है, और फिर उससे एक आत्मसंद्मान कम हो जाता है, आज आज मुझे में एक वेक्टी का फोन था, बोले कि ऐसा एरेक्शन आता है, मगर भी पत्नी के पास में जाते है, और एरेक्शन नहीं आता है, तो अपने आपको, मैं बहुत कोस्ता हूँ और अपनी इज़त चले जाती है, फिर क्या होता है कि self-esteem कम हो गया, आत्मसंद्मान कम हो गया, ऐसा विक्टी, दूसरे दीन जब जाता है ऑर अपके पास में, तो उसकी इच्छा भी कम होती है, और एरेक्शन भी कमाता है, तो एरेक्शन का थोड़ भी problem कभी है, तो अपने इसका इलाश करना ज़रूर ही है ताकि आगे वो ज्यादा ज्यादा ना होते जाए नमबर सत्रा हो सकता है कि आपका husband बहुत ज्यादा शराप पी रहा है शराप से क्या होता है alcohol increases the desire but takes away the performance इच्छा बहुत होती है मगर six कर नहीं सकता है तो वो देखना पड़ेगा कि भी बहुत ज्यादा शराप पीता है नमबर अठरा आपका husband relax करने के लिए time निकालता नहीं है he doesn't relax और relaxation के लिए time नहीं है तो पर क्या होता है parasympathic nervous system जो है वो excited नहीं होती वो stimulate नहीं होती sympathy nervous system stimulate होती है और जब parasympathic nervous system stimulate नहीं होती एक्साइट नहीं होती है तो naturally sex की इच्छा कम हो जाती है अब relax करना है तो योगा करना पड़ेगा फिर hypnosis आप करते हैं जोबी चीज आपको relax करेंगे गार्डन दिंग कर रहे है exercise कर रहे है तो relax होना जरूरी है इसा जुक के बैठना या मतलब लपक के जाना या सीना तांके खड़े नहीं करना आखों में आग नहीं डालना मतलब यह आधते रहे तो क्या मतलब बताता है कि इसका self-esteem कम है एक study है न्यूजिलेंड की उसमें ऐसा देखा गया कि जो लोगों को मतलब जो लोग बात करते हैं और अखों में डालके बात करते बात करते वह लोगों को बहुत अच्छा self-esteem रहता है आत्मसें बान रहता है आर सेक्शली मूर अराउस्ट उनका मूड अच्छा रहता है और उसक्स में बहुत एक्टिव रहते हैं और उल्टा उनन देखा कि जो लोग एक्टमें ऐसे बैठें कि मतलब गले हुए बिलकुल और कोई एनर्जी नहीं है और ऐसे लोगों का इच्छा भी नहीं होती और वो प्रॉब्लम कर देते हैं यह नंबर 19 और नंबर 20 जो है कि मेडिकेशन्स एंटिस्टामिनिक्स मतलब खुझली की दवाईया है एंटिडिप्रेशन्स या और ऐसी को एंटिएंग्जाइटी एंटिसाइकोटिक्स यह दवाईया चल रही है और यह दवाई सेक्स की इच्छा कम करती है तो हो सक्ता है वो दवाई का साइड इफेक्ट है तो उसके लिए वो भी करना होगा तैसी है 20 बाते है यह 20 जो मैंने बाते बताई 20 बैड हैबिट्स जिसके ओपर आप गवर करते तो डिफिनिट्ली आप आपके हस्बंड के साथ में अच्छा सिक्स कर पाऊगे आपके साथ में अच्छा हो जाएगा आपको अच्छा लगा तो जरूर सभी नव विवाइत जो कपल से उनको यह शेयर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो थैंक्ट्यू बेरिमच